वेल्कम बैक अगेन अब यूट्वीब से बात करने वाले हैं दोस्तों कुछ ऑफिसल नोटिफिक्स हमारे सामें निकलके आया है इसकी इसुडेट दोस्तों देख सकते हैं 1732 24 रहने वाली है बुंदिलखंड विस्पिदल जांसी की ऑफिसल दोस्तों यहां पर अपडेट र परते हैं 1734 की राष्टिय सिक्षानिती जो आपको पता है नेवाले श्ट्रेंट है राष्टिय सिक्षेन नीशनल एजूकेसन पॉलसी ठीक है नेशनल एजूकेसन पॉलसी दोर बीस नैप ठीक है से अच्छाद्र बीए एमे के विसम समस्ष्ठा के परिक्षार्तियों के मौक की संपन कराने है तु संबंद्र महाविद्यार्य परिक्षा केंद्र में संबंद्र बिसाय के बाया परिक्षा के योज़त कर लौगन की माद्यम से नियुक्ति पत्र प्रिसित किये जा रहे हैं संबंद्र महाविद्यार्य परिक्षा केंद्र के प्राचार केंद्राद्यक्ष संबंद्र बाया परिक्षक से दूरभास पर संपर्क स्थापत करते हुए इस्तिति निर्दार कर परिक्षा के नियुक्ति पत्र में उल्ले के निर्देसों के अनुसार प्रायोगी संपन कर प्राइवकी की निर्दायत तित्री का संबंद छात्रों का ब्यापक प्रिशार प्रिचार दोस्तों कर दिया जाए ताकि कोई परिख्यादी उक्त से बंचित नहीं के उनहें का ताकि पर है कि उपर जो होनी है उसके संबंद में दोस्तों बताए जा रहा है कि इसमें चाहिए बाट जो कोण कर सकते हैं और दोस्तों फिलिए बात है और प्रियू जो निर्देश दिये गए हैं तो कॉलेज वाले उसी हिसाब से पारान उनका करें अंगे क्या कहा गया है कब से कब तक होने हैं इनके दोस्तों में प्राक्टिकल संबंदित महाविद्याला की प्राचार अभी बताऊंगा कि एक्जाम कब होंगे और रिजल्ट भी लेट आए ठीक है माविद्याला की प्राचार केंद्याद्रिक्स जोड़े मुझे कहने का निलेज हुआ है कि या उनकी परिच्छक आंत्र परिच्छक निक्टना किये गए हों तो उसकी सूचने ततकल अदो हस्ताक्षिक को अबगत कराते हुए परिच्छक की निवती कराकर प्राव नोटस पगेरा तो कॉंड़ कर सकते हैं ठीक है उक्त्र प्राव की दिनांग 18-3 से दोस्तों 18-3 से कल आज से ही 18-3 से बोला गया है नोटस कलका है 18-3 से 31-3 तक संपन कराई जाएगी प्राव की संपन कराने के उपरां दतकल प्राप्ता को को ऑनलान पूरत करते हुए उनकी कि हार्ड कॉंपी दिनांग 5 तक अब देख सकते हैं तो 5-4 तक तो दोस्तों प्रेक्टिकल की हार्ड कॉंपी ही पहुँच रही है पॉइंट हमारा यहीं से बन तो बोलो अपने कॉल्ज में कॉंट करें या कॉल्जी वाला को खुछ से कॉंट्टे भी करेंगे लेकिन आप पहले कॉंटेक्ट करने कॉलेज से ठीक है तो 18 से 31 की बीच में आपके बाया प्रैक्टिकल होंगे अभी होली का भी आपकासिसमें बीच में लग जाएगा तो आप लोग थोड़ा कॉंटेक्ट में रहें अब बात आती ही कि यहां पर रिजल टिकाव आएगा पांच तारीक क और देख सकतना तससर तक इसके रहे हैं इसके हर्ड़िक आपकी रेसीप होगी को तो इंखर बहुत दिली हो जाएगे इनकी ě्निक्य अपके जाएग दिए आपने के शेकन्त वीक में अपरल के सेकंड वीक से पहले नहीं आने वालें कि 15 अपरल के आसपास या 15 अपरल के आसपास आएंगे ठीक है और बी एससी के हो चुके हैं लगवार लगवार तो उनके फर्स्ट वीक में आने के पूरे चांस हैं बट इस पर भी पूरी तरह के से कोई सिरूटी नहीं है कि रिजल्ट के बाद एक्जाम इसने फॉर्म ओपन हो इसमें भी कोई क्लियर्टी नहीं है बस आपको मैं बता रहा हूं जो ऑफीसल अपडेट है वो क्योंकि 11 तारीक बोला गया 26 लाट आज 18 है लेकिन अभी एफसाइट ओपन नहीं हुई है नेश्ट्विन पॉइंट समयली आप लोग को तैयारी का एक अफसर मिल ला है और प्रैक्टिकल बादा के जो भी स्ट्रेंट है समन्द में तो कमेंट मोक्स में बताएं कि सर हां मुझे मेरी कॉल आया था और नहीं आया तो आप लोग कॉल करने कि सर ऐसा ऐसा हुआ है जिससे कि आप अपडेट हो जा आप से जो नोटिस आया था कि एक्जाम का पैटर्न आपका ओए अमार बेस रहने वाला है तो आपको ओए अमार बेस पढ़ना है तो थेओरिकल नहीं पढ़ना है तो आप इसी हिसाब से अपने दयारी को वर्कवार रख सकते हैं ठीक है जैसा कि बहुत से स्ट्रों के कमें ऐसे प्रेक्तिकल छूट गया दो साख्या यह खूंट आपको 9 स्वार बाता प्वाभ आपको चार्द सो से बहुत जबढ़ सकता है इसकी कोई रिमिटेशन नहीं है लेकिन कोई को और नहीं है आप कॉलेगे करा सकते हैं Cons čरक रहता है कि आप कि निरहन चले जाएं रिजल्ट से पहले तो कुछ हो सकता है तो अभी भी टाइम है आपके पास आप कॉलेज जाए कॉलेज वालों से कुछ एडवाइस लें सलाय लें कि क्या होगा क्या नहीं होगा और स्टुएंट के वन में डाउट था कि यहली एकजाम कपसे होंगे मैं थे बता भी था है और उनीस से तो आब के फाईली दोस्तों यहां परचुनावी है तो कैसे हो सकते हैं औरी अप्रेल से अभी फेलाल में आप मार्ट चला आ है फेलाल में ऐसी कोई अपडेट आ थि तो अपडेड करा दूगा फिलना भी कोई डिर्सीट नहीं आई यह कुछ भी नहीं सब्सक्राइब कीजिएगा अपने इंट्विचन सत्त भौनी को